नमस्कार 12 फरवरी 2009 के America Live में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। वॉल स्ट्रीट की बड़ी कंपनियों के सीईओज सफाई देने पहुंचे कैपिटल हिल। आर्थिक मदद के पैसे किस तरह खर्च किए गए, इसका दिया हिसाब। अरबों डॉलर के आर्थिक पैकेज पर संसद के दोनों सदनों में सहमति बनी और सैकड़ों जवान कुत्तों को पीछे छोड़ स्टम्प बने अमेरिका के कुत्ता नंबर वन। वॉशिंगटन डीसी से मैं हूं वॉइस ऑफ अमेरिका का अंशुमान आपटे। अब खबरें विस्तार से। आर्थिक मदद पैकेज से मिले पैसे को खर्च करने के मामले में अमेरिका की बड़ी कंपनियों के सीईओज को अमेरिकी सांसदों ने आड़े हाथों लिया। सिटी ग्रुप के भारतीय अमेरिकी सीईओ विक्रम पंडित भी उन सीईओज में शामिल थे।
अमेरिका की आठ बड़ी बैंकों के सीईओज को अपने आर्थिक फैसलों पर संसद के सामने सफाई देनी पड़ी। ये वही बैंक है जिन्हें सरकार से तकरीबन 160 अरब डॉलर्स की आर्थिक सहायता मिली है, लेकिन इस सरकारी सहायता के गलत इस्तेमाल को लेकर बैंकों को आम जनता की आलोचना झेलनी पड़ रही है। इन बैंकों पर आरोप है कि आर्थिक मंदी के इस दौर में उन्होंने इस पैसे का उपयोग प्राइवेट जेट्स खरीदने, ऑफिस को सजाने, ऊंची तनख्वाहें और बड़े बोनसेस देने के लिए किया।
Could you each send us in, in, in
क्या आप सब लिखित में हमें ये बता सकते हैं कि आपको जो अरबों डॉलर दिए गए उनका आपने क्या किया?
बैंकों के प्रमुखों ने संसदीय समिति को समझाने की हर मुमकिन कोशिश की कि उन्होंने गलत निर्णय नहीं लिए। जेपी मॉर्गन के अध्यक्ष जेम्स डायमंड ने कहा,
आज का आर्थिक संकट कई लोगों की गलतियों का नतीजा है। वित्तीय बाजार की आज की हालत के लिए हम लोग जो आज यहाँ मौजूद हैं और कई जो यहाँ नहीं हैं, कुछ हद तक जिम्मेदार हैं।
सिटी ग्रुप के प्रमुख विक्रम पंडित ने कहा कि उन्होंने खुद अपनी जेब से चौरासी लाख डॉलर्स कंपनी में डाले हैं और जब तक कंपनी फिर अपने पैरों पर ठीक से खड़ी नहीं होती, वे सालाना केवल एक डॉलर की तनख्वाह लेंगे। ये सुनवाई संसद के प्रतिनिधि सदन के वित्तीय सेवा समिति की पहली सुनवाई है जिसमें एक साथ इन सभी बैंकों के सीईओ को सफाई देनी पड़ रही है। Sonali Sen, Voice of America.
अमेरिकी अर्थव्यवस्था को बचाने के लिए बनाए गए आर्थिक मदद के पैकेज पर सांसदों के बीच के मतभेद अब दूर हो गए हैं। अमेरिकी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और सीनेट द्वारा पारित इस पैकेज के अलग अलग मसौदों को मिलाकर एक साझा मसौदे पर सहमति बन गई है। अमेरिकी संसद के दोनों सदनों द्वारा तैयार किए गए इस साझा समझौते के तहत आर्थिक मदद की राशि को सात सौ नवासी अरब डॉलर तक घटाया गया है। इस पैकेज में से 150 अरब डॉलर यातायात की सुविधाओं जैसे मूलभूत ढांचे के विकास की योजनाओं पर खर्च किए जाएंगे और आम आदमी को टैक्स में राहत देने के लिए भी इस्तेमाल किए जाएंगे। इसमें से कुछ रकम राज्य सरकारों को भी मदद के रूप में दी जाएगी। मध्यम वर्ग को भी करों में भारी छूट मिलेगी। इस पैकेज को बनाने वाले सूजन कॉलिन्स जैसे सांसदों का कहना है कि आर्थिक मदद का पारित होना अर्थव्यवस्था की हालत सुधारने के लिए बेशकीमती है।
It is a fiscally
Responsible number that reflects our efforts to truly
आर्थिक मदद पैकेज की राशि जिम्मेदाराना रूप से तय की गई है, जो आर्थिक सुधार की ऐसी नीतियों, कार्यक्रमों और करों में राहत देने जैसे उपायों पर खर्च की जाएगी, ताकि अर्थव्यवस्था में सुधार आए, नौकरियाँ पैदा हों और देश के परिवारों को राहत मिले।
the families.
इसके पहले सीनेट ने और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने 838 अरब और 820 अरब डॉलर के आर्थिक मदद पैकेज के दो अलग मसौदे पारित किए थे। दो मिनट में फटाफट नूडल्स बनाना तो आम बात है, लेकिन दो मिनट में शादी, चौंकिएगा नहीं, ऐसा ही कुछ हो रहा है न्यूयॉर्क शहर में।
न्यूयॉर्क शहर ने अपने शादी के दफ्तर में अब नई जान डाल दी है। मतलब ये कि आपको चाहे ये बात हजम हो या ना हो, लेकिन अब सिर्फ सात डॉलर यानी लगभग ढाई हजार रुपए में एक क्लर्क दो मिनट की रस्मों में आपकी शादी भी करा देगा और आपको मैरिज लाइसेंस भी दे देगा।
You can have your marriage here in New York City.
अधिकारियों का कहना है कि वो अपने मैरिज ब्यूरो को शादी के लिए देश का यानी अमेरिका का सबसे बड़ा केंद्र बनाना चाहते हैं। यहाँ के कर्मचारी माइकल मैक्सवीनी का कहना है
You don't have to be a New York resident.
कि यहाँ फटाफट शादी करने के लिए आपको न्यूयॉर्क शहर का निवासी होना या अमेरिका का नागरिक होना जरूरी नहीं है। दुनिया में आप किसी कोने से भी हो, बस जरूरत है कि आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए। शादी करने वाले मिशेल और केन्या मूर का कहना है वो बेहद उत्साहित हैं। यहीं पर फूल भी मिलते हैं और शादी की अंगूठी भी। और घबराने की बात नहीं है क्योंकि ये अंगूठियां स्ट्रेचेबल हैं, यानी किसी भी उंगली में फिट की जा सकती हैं। शादी की इस रस्म में औसतन एक से दो मिनट लगते हैं।
Therefore, by the authority vested in me by the laws of the state of New York, I now pronounce you husband and wife.
और फिर मैक्सवीनी कहते हैं कि न्यूयॉर्क के कानून के हिसाब से मैं आपको पति पत्नी घोषित करता हूं।
You may kiss the bride.
और 10 साल के स्टम को मिला है अमेरिका के सर्वोच्च कुत्ते का सम्मान। न्यूयॉर्क में एक डॉग शो में सैकड़ों कुत्तों में से ससेक्स स्पैनियल जाति के स्टम को चुना गया। और खास बात यह है कि सर्वोच्च कुत्ते स्टम की उम्र 10 साल है, यानी 70 साल के आदमी की उम्र के बराबर। America Live आप हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं, पता है www.voasamachar.com। और America Live के बारे में आपकी राय और सुझाव हमें लिख भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है America live at V O A news dot com. तो अभी बस इतना ही। अमेरिका की सभी महत्वपूर्ण खबरें लेकर आपसे कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।